Hello everyone, welcome to Unstoppable IAS Academy. उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी शानदार तरीके से चल रही होगी। एवरीवन, हाल ही में ugc net ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे आंसर की, प्रोविजनल आंसर की प्रोवाइड करवाया है और उसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है कि किस तरीके से आपको चेक करना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, कितने क्वेश्चन गलत हो रहे हैं और कितने क्वेश्चन आपके सही होंगे तो आप पास होने वाले हैं। इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करने वाले हैं कि आपका क्वेश्चन कितना सही होना चाहिए, कितना क्वेश्चन सही होने पे आप पास हो जाएंगे, कितना क्वेश्चन आपका गलत होने पे आप पास नहीं हो पाएंगे। तमाम चीज़ें इसमें हम बात करने वाले हैं क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे कन्फ्यूजन आपके माइंड में चल रहा है कि फाइनल आंसर की जो आने कब आने वाला है, कट ऑफ कब आने वाला है, कितना कट ऑफ जाने वाला है, तो हर चीज़ इसमें कवर किया जाएगा इस वीडियो में। तो वीडियो को मैं शुरू करूं उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है उसे डाउनलोड, उसमें आप ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि वहाँ पे आप लोगों के लिए प्राइवेट ग्रुप बनाया जाएगा ताकि आप लोग अपनी हर एक क्वेश्चन को वहाँ से कर सकें, ठीक है। और भी वहाँ पे अपडेट डाले जाते हैं जो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको मिल जाएगा। अब आइए शुरू करते हैं एवरीवन। तो यहाँ पे हमने क्या-क्या यूज़ किया है, तो यहाँ देखिए सोर्सेज के रूप में मैं बता दूँ तो यहाँ पे हमने 2015 से लेकर के 2020 तक, यानी कि आपका 2020 कहूँ तो जून तक का डाटा इसमें यूज़ किया गया है ताकि इससे ये पता चल सके कि फाइनली कितने क्वेश्चन सही होने पे UGC NET and JRF qualify किया जा सकता है, ठीक है। देखिए कट ऑफ परसेंटेज ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे। देन एक मोटा मोटी आपको ये पता चल जाएगा कि इतना नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका सही होगा तो आप पास हो जाएंगे, अगर उतना नंबर ऑफ क्वेश्चन आप सही नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आप पास नहीं होंगे। ये सारे चीज़ें उसमें बात किया जाएगा। साथ में कितना क्वेश्चन सही होने पे ugc net आपको कंसीडर कर सकती है जेआरएफ या ugc net देने के लिए, लेकिन उस सब्जेक्ट में जो हाईएस्ट मार्क्स जिसका होगा उसी को फाइनल सिलेक्शन मिलने वाला है। तो इसमें सोर्सेज में बता दिया 2015 से लेकर के 2020 तक का डाटा यूज़ किया गया है। साथ में प्रीवियस ईयर का भी डाटा यूज़ किया गया है इस वीडियो में। देन थर्ड नंबर हम मैं बात करूं तो इसमें रिसेंट ट्रेंड क्या चल रहा है डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे कि उनके अकॉर्डिंग कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन सही होने चाहिए, या प्रीवियस ईयर की मैं बात करूं तो प्रीवियस ईयर में कट ऑफ को कैसे बनाया गया है परसेंटाइल के रूप में, परसेंटेज के रूप में, इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को बनाया जा रहा है ताकि आप लोगों को एक सही और सटीक नॉलेज दिया जा सके। और आप लोगों ने जैसा कि अपना आंसर की मिलाया होगा तो आप लोगों को एक मोटा मोटी पता चल गया होगा कि इतना क्वेश्चन आपको पेपर वन में सही हो रहा है, इतना क्वेश्चन आपका पेपर सेकेंड में सही हो रहा है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता चल गया होगा। यहाँ पे फोर्थ नंबर पॉइंट देखिए, और ये मुझे लगता है कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो भी हमारे सोर्सेज हैं, जो भी एक्सपर्ट हैं, उनसे राय लिया गया है कि इस वीडियो में क्या-क्या चीज़ें दिया जाना चाहिए बच्चों को, ठीक है। साथ में जो सेलेक्टेड पर्सन है, जैसे कि जिनका सिलेक्शन हुआ है नेट जेआरएफ के लिए, ठीक है, जो ऑलरेडी प्रैक्टिसेस कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं कॉलेज यूनिवर्सिटी में, जैसे कि ड्यू के बहुत सारे दोस्तों का इसमें नॉलेज और जे एन यू के बहुत सारे दोस्तों का नॉलेज इस वीडियो में इंक्लूड किया गया है, ताकि उन्होंने एक सटीक गाइडलाइन दिया है कि आप इस तरीके से अपना वीडियो में ये पॉइंट डालेंगे तो ये ये ज़्यादा सही होगा। इसमें मैं बहुत ज़्यादा जटिल डाटा का यूज नहीं किया हूँ, काफ़ी सिंप्लीफाई करके मैं इस वीडियो को बनाया हूँ। फिर कुछ ओरिजिनल मार्कशीट, जैसे कि वो मार्कशीट मैं आपको दिखा नहीं सकता। ओरिजिनल मार्कशीट कहने का मतलब ये है कि जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है ugc net, जो जे आर एफ क्वालिफाई करते हैं उनको और जो नेट क्वालिफाई करते हैं उनको, तो उनके मार्कशीट को इसमें यूज़ किया गया है, उनके डाटा को इसमें यूज़ किया गया है, ठीक है, ताकि हर एक पहलू को काफ़ी अच्छे से जाना जा सके। जैसा कि मैंने प्रीवियस से टाइम में आपको बोला है कि इसमें selected NET and J R F जो कैंडिडेट हैं उन लोगों का मैंने मार्कशीट का डाटा का एनालिसिस करके इसमें यूज़ किया है, ताकि आप लोगों को एक सटीक इन्फॉर्मेशन दिया जा सके। तो फाइनली हम उस पिटारा को खोलते हैं। अगर यहाँ तक वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो लाइक तो दबा ही दो भाई, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देखिए यहाँ से पिटारा खुलना शुरू होता है कि UGC NET and J R F expected cut off. तो कट ऑफ के ऊपर मैं बात करूँ तो एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या होने वाला है, कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन सही होने चाहिए। तो पहली बात यह है कि आप यहाँ पे देखिए कैटेगरी है general, E W S, S C, S C, S C, S T, O B C, ठीक है, ये सारी डाटा इसमें यूज़ किया गया है। देन सब्जेक्ट आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट है, उसके बाद पेपर वन पेपर टू में कितने क्वेश्चन सही होने चाहिए, ये सारी चीज़ें इसमें अब बात करने वाले हैं। तो ये फाइनल एक डाटा है आप लोगों के पास, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ, ये जूम पे है तो थोड़ा मैं इसको जूम आउट कर लेता हूँ। हाँ, अब यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा U G C NET and J R F expected cut off क्या होना चाहिए। तो कैटेगरी में देख लेते हैं तो general, E W S, O B C, S C and S T, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ आपने कॉमन देखा होगा कि all paper, all paper, all paper, all paper, ये सभी पेपर के लिए लागू हो रहा है। देखिए थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे जाता है, लेकिन बहुत ज़्यादा वेरिएशन इसमें देखने को नहीं मिलता है। इसीलिए इसको काफ़ी सिंप्लीफाई करके, जैसे कि U G C NET and J R F जो कट ऑफ जारी करती है, वो कट ऑफ समझ पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है हर व्यक्ति के लिए, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा वो लेंदी होता है, काफ़ी ज़्यादा बल्कि होता है और हर एक सब्जेक्ट को आप देख भी नहीं पाते हो उसमें। इसलिए इसको काफ़ी सिंप्लीफाई किया गया है ताकि आपको हर एक पहलू काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाए। पेपर वन सबके लिए कॉमन होता है, इसलिए इसके लिए एक कॉमन यहाँ पे लिस्ट जारी किया गया है। तो इसमें पेपर वन के लिए मैं बात करूँ तो जनरल के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए, ओ बी सी के लिए, एस सी एस टी के लिए आपको इसमें करना क्या है। तो पहले जनरल के लिए हम बात करें तो देखिए इसमें सबका एक कॉमन मार्किंग होता है, क्योंकि पेपर वन का आपको कट ऑफ पार करने के लिए जो जनरल कैटेगरी से हैं, ठीक है, या ई, ई डब्ल्यू एस से हैं, उनको कम से कम चालीस से परसेंट मार्क्स आने चाहिए पेपर वन में। फोर्टी परसेंट मार्क्स आप, आपके आने चाहिए, यानी कि फोर्टी परसेंट आपके क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए। अप्रॉक्सीमेटली बीस से लेकर के पच्चीस क्वेश्चन के आसपास आप जाएंगे तो आपका फोर्टी से लेकर फिफ्टी परसेंट तक पहुंच जाएंगे। लेकिन जे आर एफ में और नेट में आपको क्वालिफाई करना है तो कम से कम बीस तो आपके सही होने चाहिए। लेकिन मैक्सिमम देखिए, मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चन तीस मैंने बहुत ज़्यादा हाईएस्ट रखा है, तीस बहुत कम लर्नर्स का जाता है और जिनका बहुत कम लोगों को जाता है, थर्टी प्लस, ठीक है, थर्टी प्लस मार्क्स जिनका भी बहुत कम लोगों को जाता है, उन्हीं सिक्स परसेंट यानी कि पाँच परसेंट, छः परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट बच्चों का प्लस काफ़ी ज़्यादा हाई रेट में जाता है आपका पेपर वन में। क्वेश्चंस, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस, ये देखिए मैं ये पेपर वन पेपर टू जो देख रहे हैं ये नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस है कि इतने क्वेश्चन आपके करेक्ट होने चाहिए, कम से कम 20 क्वेश्चन तो आपके सही होने ही चाहिए, तभी आप पेपर वन क्वालिफाई करेंगे। उससे नीचे आ रहा है तो आप छोड़ दीजिए, फिर आप भूल जाइए कि आपका पेपर वन आपने क्वालिफाई किया है, ठीक है, या आपका सिलेक्शन भी होने वाला है, वो भूल जाइए। ये शाश्वत सत्य है और इस सच्चाई को आप जितने जल्दी हजम कर सकते हैं कर लीजिए, ठीक है। तो जनरल कैटेगरी के लिए बीस से लेकर के तीस रखा गया है, तीस हाईएस्ट रखा गया है, और जिनका भी थर्टी प्लस आ रहा है, ठीक है, और ट्वेंटी फाइव प्लस आ रहा है तो उनको उनको कंसीडर भी किया जाएगा और साथ ही पेपर सेकेंड उनका डिसाइड करेगा कि उनका रिजल्ट आने वाला है कि नहीं आने वाला है। तो अगर आप ट्वेंटी फाइव प्लस करते हैं पेपर वन में, ठीक है, और फिफ्टी फाइव से लेकर सिक्सटी फाइव आप क्वेश्चन सही करते हैं पेपर सेकेंड में, तो आप लोग नेट एंड जे के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं, ठीक है। और इसमें भी जिनका हाईएस्ट मार्क्स आएगा, यानी कि सिक्सटी फाइव जिनका आ रहा है और थर्टी प्लस जिनका आ रहा है, तो उनका जे आर एफ एकदम कन्फर्म है, उनको जे आर एफ मिलेगा। बट इसमें एक चीज़ और है कि ये सारे सब्जेक्ट वाइज जो मैं कह रहा हूँ, इसमें थोड़े मोड़े आपको वेरिएशन देखने को मिल सकता है दो चार नंबर का, तो इससे भी आपको ध्यान में रखनी है। अब हम ई डब्ल्यू एस की बात करें तो ऑल पेपर है इसमें, जैसा कि मैंने एक जर्नल इसमें मार्किंग किया है बीस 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 बीस, चाहे ओ बी सी हो, जनरल हो, एस सी हो, एस टी हो, सारे कैंडिडेट के लिए मैंने एक जर्नल मार्किंग कर रखा है ट्वेंटी। लेकिन यहाँ पे O B C, S C, S T के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें आप लोगों को चाहिए थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है, थर्टी फाइव परसेंट आपको मार्क्स चाहिए, ताकि ugc net जिस तरीके का यू देखिए मैं थर्टी फाइव और फोर्टी का पहले एक रेशियो समझा दूँ, तो फोर्टी परसेंट जो आपको क्वालिफाइंग करने के लिए दोनों पेपर में चाहिए होता है forty five forty percent marks. अरे S C, O B C, S C, S T, तो देखिए आप लोगों को कम से कम ट्वेंटी नंबर, ट्वेंटी क्वेश्चन तो आपके सही होने ही चाहिए। अगर ट्वेंटी से लेकर के थर्टी के बीच में अगर सारे सब्जेक्ट आपके पेपर वन में ट्वेंटी से लेकर के थर्टी क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप करीब आ चुके हैं, सिलेक्शन के करीब आ चुके हैं, चाहे नेट का हो चाहे जे आर एफ का हो, उसके करीब आ चुके हैं। और वहीं पे पेपर सेकेंड में बात करें तो यहाँ पे देखिए ई डब्ल्यू एस के लिए मैंने पचास से लेकर के साठ क्वेश्चन दिए हैं कि पचास से साठ क्वेश्चन आपके सही होने चाहिए अगर आपको नेट एंड जे आर एफ में क्वालिफाई करनी है तो, ठीक है, इतने क्वेश्चन तो आपको सही होने चाहिए। सपोज that आपके पेपर फर्स्ट में पच्चीस क्वेश्चन सही होते हैं, किसी भी कैटेगरी का मैं ले रहा हूँ, कोई पर्टिकुलर एक कैटेगरी नहीं, पच्चीस क्वेश्चन सपोज that आपके सही हो रहे हैं तो पच्चीस क्वेश्चन का आपको मार्क्स मिलेगा पचास, ठीक है। और इधर से आप ले लीजिए कि आपका जो क्वेश्चन सही हो रहा है पेपर सेकेंड में, वो मान लीजिए कि पचास क्वेश्चन ही आपके सही हो रहा है पेपर सेकेंड में, तो पचास दूना सौ हो जाता है, तो पूरे डेढ़ सौ आपके मार्क्स आ रहे हैं। तो डेढ़ सौ मार्क्स आ रहा है तो आपको कंसीडर भी किया जाएगा और साथ में आप नेट के लिए भी क्वालिफाई हो सकते हैं। लेकिन जे आर एफ को क्वालिफाई करना है तो ट्वेंटी फाइव के प्लस तो आपको पेपर फर्स्ट में जाना ही चाहिए और सिक्सटी फाइव प्लस आपका पेपर सेकेंड में जाना चाहिए, तभी आप जे आर एफ क्वालिफाई कर पाएंगे। सिक्सटी प्लस आपका जाना चाहिए पेपर सेकेंड में, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है अगर आपको जे चाहिए तो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हर एक सेक्शन के लिए लागू होता है। वहीं पे आप देख लीजिए तो ओबीसी के लिए मैंने पचपन से लेकर के साठ मार्क्स रखे हैं, ठीक है। और साठ प्लस जितना आप जाते जाएंगे आप सिलेक्शन के उतना ही करीब जाते जाएंगे। लेकिन जो भी मैंने इसमें मार्क्स रखे हैं, जो भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस रखे हैं, माफ़ कीजिएगा, जो भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें मैंने रखा है, जो भी सेलेक्ट किया है, ये क्वेश्चंस से आपको बस इतना अंदाज़ा लग जाएगा कि आप सिलेक्शन प्रोसेस में आ जाएंगे, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसेस में आ जाएंगे यानी कि आपको थोड़ी सी उम्मीद मिल जाएगी कि आप सिलेक्शन प्रोसेस में आ जाएंगे। अगर इतना आ रहा है तो आप उस कैंडिडेट में हैं, उन लाखों विद्यार्थियों में शामिल हैं जहां पे आप फाइटिंग पोजीशन में आ चुके हैं कि आपका नेट या जेआरएफ का सर्टिफिकेट आपको मिलने वाला है, उसमें आप आ जाएंगे, ठीक है। और ये सारा कुछ डिपेंड करेगा आपके सब्जेक्ट के ऊपर कि आपका कौन सा सब्जेक्ट रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो जनरल मार्किंग है, ये जनरल मार्किंग हर एक सब्जेक्ट के लिए लागू होता है। इतने तो आपके सही होने ही चाहिए अगर आप चाहते हैं कि आपको कंसीडर किया जाए। तो ये सारा चीज़ें हमने बात कर लिया OBC, SC, ST and E W S and general categories का। तो ये सारी चीज़ें हमने बात कर ली। इसके अलावा कोई भी आपके मन में क्वेश्चन रह गया हो, ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका आंसर दे दूंगा जितना जल्दी हो सके, as well as possible. And ये टेलीग्राम चैनल है, वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि आप लोगों के लिए जो सेपरेट बनाया जाएगा चैनल, ठीक है, वो वहाँ पे आपको बातचीत, वहाँ से आपसे बातचीत किया जाएगा। तो इतने नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो भी दिए गए हैं पेपर सेकेंड में, अगर इतने नंबर ऑफ़ क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आप सिक्योर जोन में हैं और आपको किसी तरह का कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अंत में मैं बस यही कहूँगा कि thank you so much everyone. Video अच्छी लगी हो तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा। एंड then last में मैं हर वीडियो में हर सब, चाहे किसी भी सेक्शन की मैं वीडियो बना रहा हूँ, उसमें एक चीज़ जो कॉमन है कि अगर आपने कोविड का वैक्सीन नहीं लिया तो प्लीज़ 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 जाइए अपने नियरेस्ट वैक्सीनेशन सेंटर पर और वैक्सीन लीजिए। बहुत ज़रूरी है आपके लिए, आपके परिवार के लिए और हमारे देश के लिए, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। तो ये, ये, ये इतना ज़रूर कर लीजिएगा एवरीवन, बहुत ज़रूरी है, रियली में बहुत ज़रूरी है। और जो भी आपके आसपास में जो भी लोग रहते हैं उनसे ज़रूर एक बार बातचीत करने की कोशिश कीजिए कि आपने वैक्सीन लिया है कि नहीं लिया है। देखिए आप, ये हमारा देश है और ये एक तरफ आप देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कहीं ना कहीं आप लोगों ने पढ़ा भी होगा फंडामेंटल ड्यूटीज़, ठीक है। तो ये हमारा कर्तव्य भी बनता है कि हम भी अपने देश के लिए कुछ करें, ठीक है। तो आप अपने आसपास में अगर चार पांच लोगों से भी पूछते हैं, अगर उन्होंने वैक्सीन नहीं लिया और उनको बताते हैं कैसे से वैक्सीन ले सकते हैं, तो समझ रहे हैं ना कितने ज़्यादा, कितने कम केसेस हो जाएंगे हमारे देश में और हम लोग बहुत जल्द कोविड से बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो लगे तो, वीडियो अच्छी लगे तो like, rate, review and share करना मत भूलिएगा। Thank you so much everyone, जय हिंद।